wazid Ali shah, lucknow के आखिरी नवाब, जिनका नाम सुनते ही बस दो ही चीजें याद आती हैं। पहली है शतरंज, दूसरी है kathak. इतिहासकारों ने नवाब की अच्छाइयों के मुकाबले उसकी बुराइयों पर ज्यादा लिखा, नतीजतन उन्हें दुनिया के सामने हंसी का पात्र बना दिया गया। Nawab wazid ali shah को आराम तलब, अय्याश, लुजलुज, अक्षम और अयोग्य बताया गया। अगर देखा जाए तो शायद ही कोई ऐसा नवाब, राजा या बादशाह होगा जिस पर अय्याशी का आरोप न गढ़ा गया हो। ऐसा कर उसके द्वारा किए गए अच्छे कामों को भुला दिया गया। वाजिद अली शाह का इतिहास समझने के लिए हमें उसकी बुराइयों के साथ उसके द्वारा किए गए अच्छे कामों का भी जिक्र करना चाहिए। वाजिद अली शाह को कभी उनके kathak प्रेम के लिए जाना जाता है तो कभी उन्हें उनकी शायरी के लिए। कला, साहित्य, संगीत के अलावा नवाब को उनकी खाने की आदतों और मेहमान नवाजी के लिए भी जाना जाता है। वाजिद अली शाह का जीवन अवध के अन्य शासकों से हर मायनों में अलग रचनात्मकता से भरा था। कभी वाजिद अली शाह अपने महल में हाथ में सुई पकड़े चिकन का बारीक काम करते हुए दिखते हैं, कभी वे शायरी करते हुए दिखते, तो कभी वाजिद अली शाह को उनके kathak प्रेम में डूबा पाया जाता। इतिहास ने भले ही वाजिद अली शाह को एक बुरा, सुस्त और अयाश नवाब बता दिया हो, मगर वाजिद अली शाह ने कभी अपनी कमियां छुपाने का प्रयास नहीं किया। अपनी लिखी किताब इश्कनामा में वाजिद अली शाह ने अपनी कमियों को स्वीकार किया है। ज्ञात हो कि वाजिद अली शाह पर आरोप है कि नवाब ने लगभग 300 शादियां की और तलाक भी खूब दिए थे। वाजिद अली शाह एक सच्चे सेक्युलर थे, गंगा जमुनी तहजीब के प्रणेता थे। ये बात हमें उनकी लिखी एक ठुमरी से भी समझ आती है। ये ठुमरी भगवान श्री कृष्ण को संबोधित थी और इसके बोल थे, मोरे कान्हा जो आए पलट के, अब के होली मैं खेलूंगी डट के। उन्होंने पूरे राज्य के लिए होली खेलने का फरमान जारी किया था। वाजिद अली शाह ने राज्य के मुसलमानों को निर्देशित किया था कि वो भी हिंदुओं के साथ होली खेले। वाजिद अली शाह जितने मुसलमानों के थे उतने ही हिंदुओं के थे। बात 1855 की है। वो विवाद भी बाबरी मस्जिद राम मंदिर जैसा ही था, लेकिन उसे अक्लमंदी से सुलझा लिया गया। अवध के अंतिम नवाब वाजिद अली शाह ने सांप्रदायिक ताकतों को कोई मौका न देते हुए समस्या का हल निकाल लिया और दूसरे समुदाय के साथ पूरा न्याय किया। नवाब ने साहित्य के क्षेत्र में अपना अमूल्य योगदान दिया। kathak नृत्य के lucknow gharana को पोषित कर नया आयाम दिया और ठुमरी के हल्के शास्त्रीय रूप को समृद्ध किया। उन्होंने गजलों की रचना की और नए रागों को पेश कर हिंदुस्तानी संगीत पर अमिट छाप छोड़ी। ठुमरी गायन व kathak lucknow के नवाबों की दरबारी शामों की रौनक हुआ करती थी।
Nawab wazid ali shah ने ठुमरी व kathak दोनों को संरक्षण प्रदान किया। Nawab wazid ali shah खुद उच्च कोटि के ठुमरी लेखक व kathak नर्तक थे। अठारह सौ सत्तावन में lucknow से कोलकाता निकाला किए जाने के बाद नवाब ने ठुमरी लेखन Akhtarpiya के नाम लिखना शुरू किया। Nawab wazid ali shah के दरबारी ठुमरी लेखक व गायक होने के नाते नाम के आगे तखल्लुस पिया लगाने लगे। इनमें से एक फर्रुखाबाद के लल्लन पिया दरबारी ठुमरी लेखक व गायक होने के नाते नाम के आगे पिया लगाते थे। अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों ने अवध पर हमला कर दिया। wazid Ali shah अपने महल में थे। नवाब इसलिए नहीं भाग पाए क्योंकि तब महल में ऐसा कोई सेवादार मौजूद नहीं था जो नवाब साहब के पावों में जूतियां पहना सके। चूंकि नवाब साहब को किसी ने जूतियां नहीं पहनाए इसलिए वो पकड़े गए और इन्हें गिरफ्तार करते हुए कलकत्ता भेज दिया गया। ये किस्सा इतिहास में दर्ज है। इसके अलावा भी इतिहास में wazid Ali shah को लेकर सैकड़ों किस्से दर्ज हैं। lucknow के नवाबों में Nawab wazid ali shah का नाम आज भी जिंदा है तो उसका कारण है उनका शायरी व संगीत के क्षेत्र में योगदान, जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकता। अगर पोस्ट पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दें।